Hello guys, welcome to the Tech Students YouTube channel and guys, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले है OnePlus Note 2 के बारे में, जो कि OnePlus Note का successor होने वाला है दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा, OnePlus Note जो था, वो पहला OnePlus के तरफ से mid-range smartphone था, जहां पर आपको काफी कुछ आफर किया गया है OnePlus के तरफ से, बट OnePlus Note के अंदर कुछ कमिया थी, जो कि OnePlus Note 2 के अंदर fulfill होने वाले है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ, OnePlus Note 2 के specifications के बारे में, और इसका pricing क्या होगा, और एस smartphone कब तक launch होगा, अगर आप लोग OnePlus Note 2 को लेकर interested है, तो ये वीडियो आपके कर देना और चानल को subscribe कर लेना, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही interesting videos लाता रहूँ, तो चलिए वीडियो को start कर लेते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, OnePlus Note 2 के display के बारे में, OnePlus Note 2 में आपको एक 6.5 inches का, Full HD प्लेस AMOLED डिस्पले देखने को मिलेगा, जो की एक Fluid AMOLED होगा, साती phone के top left side corner पे एक punch hole देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको front facing camera का setup देखने को मिल जाएगा, लास्ट यर OnePlus Note के अंदर आपको dual punch hole selfie camera का setup देखने को मिल गया था, लेकिन इस बार OnePlus Note 2 के अंदर आपको single punch hole camera ही देखने को मिल जाएगा, साती यहां पर आपको 120 Hz का higher refresh rate और HDR 10 Plus का support भ देखने को मिल जाएगा, cameras की बात करें तो काफी सारे leaks के तुरू पता चला है कि इस बार OnePlus Note 2 के अंदर आपको 108 megapixel का quad rear camera setup देखने को मिल सकता है, और जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि काफी सारे mid-range smartphones के अंदर आपको 108 megapixel का quad rear camera setup देखने को मिल जाता है, जैसा कि Realme 8 Pro and Redmi Note 10 Pro Max, तो इन सभी smartphones के अंदर आपको 108 megapixel का camera setup दिया गया है, वो भी under 20,000 rupees के अंदर, तो यहां पर इस बार काफी सारे chances है कि OnePlus Note 2 के अंदर आपको 108 megapixel का primary camera sensor, साथ में 8 megapixel का ultra wide angle sensor और 5 megapixel का depth and 2 megapixel का micro sensor भी देखने को मिल जाते हैं, फ्रेंट में OnePlus Note 2 में 32 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा, अब बात करते हैं इसके performance के बारे में, तो recently Mediatek ने अपना एक नया processor को launch किया है, जो की Mediatek Diamond City 900 वाला chipset, और यह जो Mediatek Diamond City 900 वाला processor है, इसको बनाया गया है 6 nanometer technology के base पर, यानि कि काफी यहां पर आपको काफी अच्छा performance देखने को मिल जाएगा, और यह जो chipset है, एक upper midrange chipset है, यहां पर आपको सबसे पहला OnePlus Note 2 के अंदर देखने को मिल जाएगा, उसके बाद आपको OPPO Reno6 Series के अंदर भी यह chipset देखने को मिल सकता है, OnePlus Note 2 के कुछ extra features के बारे में बात करूँ, तो यहां पर आपको out of the box Android 11 का support द higher variant के अंदर आपको 12GB of RAM देखने को मिल जाता है, और storage के बारे में बात करें तो यहां पर base variant के अंदर 64GB of storage देखने को मिल जाएगा, और higher variant के अंदर आपको 256GB of storage देखने को मिल जाएगा, और बात करें इस device के बैटरी के बारे में, तो यहां पर आपको 4500MH की बैटरी वो आपको 23,999 रुपीज के आसपास देखने को मिल जाएगा बात रही OnePlus Nord 2 के launch event के बारे में तो मुझे लगता है कि OnePlus Nord जो था वो जुलई के महिने के अंदर launch हुआ था तो most probably leak के हिसाब से OnePlus Nord 2 भी आपको जुलई के महिने में ही देखने को मिल जाएगा अभी तक इसका launch event तो confirm नहीं हुआ है दोस्तों लेकिन जहां तक leaks के according हमें information मिल चुका है उसी सब से कहे तो जुलई के आसपास ही आपको OnePlus Nord 2 भी देखने को मिल जाएगा तो यही है दोस्तों OnePlus Nord 2 के leaks and rumors जहां तक हमें information मिल चुका है मिलते है ऐसे ही interesting वीडियो के अंदर तब तक के लिए अपना ख्याल रुखिएगा जेहिंद